अगर आप भी दिल्ली के अंदर अपने income certificate को online renew करना चाहते हैं तो कैसे आपको online income certificate को renew कराना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल पे फर्स्ट टाइम लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, income certificate की जो वैलिडिटी होती है दिल्ली के अंदर वो सिक्स मंथ होती है। तो आपको सिक्स मंथ से यानी एक मंथ पहले ही आपको फिफ्टीन डेज या पहले आपको अपने income certificate renew कराना होता है। तो कैसे आपको renew कराना है, मान लीजिए आपका जो income certificate है उसको सिक्स मंथ होने वाले हैं कंप्लीट, तो उसके एक मंथ पहले आपको renew का प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउजर को ओपन कर लेना है और उसमें सर्च करना है e-District की मेन वेबसाइट, जो कि e district dot Delhi government dot N I C dot in. Search करने के बाद देखिए हम e-District की वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ से आपने पहले अपना income certificate के लिए फ्रेश सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया हुआ है, अगर नहीं अप्लाई किया तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, तो आप उस वीडियो को देखकर अपने फ्रेश income certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे अपने income certificate को renew करना है, तो इसके लिए हमें इस बार जाना है रजिस्टर यूजर login के ऑप्शन में। रजिस्टर यूजर login के ऑप्शन में जाने के बाद अब हमें अपनी यूजर आईडी और password और राइट कैप्चा फिल करके login कर लेना है। अगर आप अपना यूजर आईडी password भूल गए हैं तो कैसे आपको अपने यूजर आईडी password को फॉरगेट करना है या उसको गेट करना है, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे आप अपना यूजर आईडी password को गेट करेंगे। तो उस वीडियो को देखकर आप अपना यूजर आईडी password गेट कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे यूजर आईडी password और राइट कैप्चा फिल करके login कर लेता हूँ। login करने के बाद मैं डैशबोर्ड पर जाऊँगा, यहाँ पे मुझे मेरी प्रोफाइल शो करेगी। तो अब हमें income certificate को renew करने के लिए जाना होगा अप्लाई online के ऑप्शन में। यहाँ पे जाना है हमें अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हम डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे हमें सर्च करना है इशुएंस ऑफ income certificate. देखिए यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पे मुझे शो कर रहा है इशुएंस ऑफ सर्टिफिकेट बीस नंबर पर। तो ये हमारा नंबर ये वेरी करता रहता है, तो आपको यहाँ पे सर्च करना है इशुएंस ऑफ income certificate. और इसके सामने देखिए आपको टाइम पीरियड दिया है, इसको बनने में फोर्टीन डेज लगता है, यानी इसको renew होने में भी फोर्टीन डेज लगता है। तो यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे, जहाँ पे हमारी प्रोफाइल की हमें पर्सनल डिटेल यहाँ पे शो करेगी। तो यहाँ पे हमें स्क्रॉल करके अगर कुछ एडिट करना है तो एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज हमें कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे, जहाँ पे हमें अपनी सर्विस रिलेटेड डिटेल कुछ फिल करनी होगी। तो यहाँ पे अपने income certificate को renew करने के लिए आपको कुछ डिटेल फिल करनी होगी। सेम एज जैसे आपने income certificate apply किया था, सेम एज आपको इशुएंस ऑफ income certificate को renew करने के लिए आपको कुछ डिटेल यहाँ पे फिल करनी है। तो, तो यहाँ पे सबसे पहले पूछता है आपको पर्पज ऑफ ऑब्टेन सर्टिफिकेट, यानी आपको सर्टिफिकेट किसके लिए पर्पज के लिए बनाना है, वो पर्पज आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर आपका पर्पज यहाँ पे शो करता है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, अदरवाइज आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड ऑप्शन पूछता है प्लेस ऑफ रेजिडेंस। अगर आप दिल्ली के अंदर आपका अपना घर है तो आपको ओनर सेलेक्ट करना है, अगर आप रेंट पे रह रहे हैं तो रेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप रेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो कितना अमाउंट रेंट का आप मंथली पे करते हैं वो आपके यहाँ पे फिल कर देना है। सेम तरीके से आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जो कि आपका whether income certificate earlier issue. अगर आपका income certificate पहले बना हुआ है तो आपको यहाँ पे येस करना है। तो हम renew करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को हम यहाँ पे येस करेंगे। येस करने के बाद अब हमें अपने ओल्ड income certificate की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले income certificate नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है, जो कि आपके ओल्ड income certificate पे आपका मेंशन होगा। साथ पे आपकी एनुअल Income कितनी थी उस सर्टिफिकेट में मेंशन, तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। इशूइंग अथॉरिटी कौन है, किसने आपका वो आपको वेरीफाई किया है, किसने आपका income certificate आपका बनाया है, वो आपके यहाँ पे मेंशन कर देना है। तो यहाँ पे आप एसडीएम डाल सकते हैं या फिर तहसीलदार आप यहाँ पे डाल सकते हैं।
इसके बाद फोर्थ ऑप्शन आता है आपका यहाँ पे do you have electricity connection in your name. अगर कैंडिडेट के नेम पे आपका घर पे आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन आता है तो आपको यहाँ पे येस करना है, तो आपको नो करना है। अगर आप येस करते हैं तो कितना बिल आया आपका लास्ट मंथ, वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। तो देखिए यहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी बिल कनेक्शन अगर आपके नाम से आप यहाँ पे येस करते हैं तो कुछ ना कुछ आपका बिल आता है, वो बिल आपको यहाँ पे फिल कर देना है। जीरो आपको बिल्कुल यहाँ पे फिल नहीं करना है। इसके बाद फिफ्थ ऑप्शन आता है, अगर आपका यहाँ पे घर पे आपका राशन कार्ड बना हुआ है, राशन कार्ड होल्डर है आप, तो यहाँ पे येस करना है, अदरवाइज नो करना है। अगर आप येस करते हैं तो राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद सिक्स स्टेप आता है, अगर आप इनकम टैक्स पे करते हैं तो आपको येस करना है और कितना इनकम टैक्स आप पे करते हैं वो आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन फिल कर देनी है, अदरवाइज आपको यहाँ पे नो कर देना है। सेवन्थ स्टेप आता है हमारा यहाँ पे कि आप अपने बच्चों का कितना अमाउंट अपना फीस का पे करते हैं मंथली, वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे आपको अमाउंट आप फिल करने के बाद एट स्टेप आता है कि आपकी एनुअल इनकम कितनी है, जितने का आपको income certificate यहाँ पे अपना अप्लाई करना है। तो यहाँ पे जो एनुअल इनकम मेरा पहला बना था वो नब्बे हज़ार का, तो मैं दोबारा से यहाँ पे नब्बे हज़ार यहाँ पे अपने फिल कर देता हूँ। तो आप अपने हिसाब से अपनी एनुअल इनकम यहाँ पे फिल कर सकते हैं जितने का आपको income certificate अपना बनवाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे मंथली इनकम आपको अदर फैमिली मेम्बर की किसी एक डिटेल यहाँ पर फिल करनी है। तो यहाँ पे आपको मैंडेटरी है, वो तो आपको पहले पता ही होगा, अगर आपने income certificate पहले अपना अप्लाई किया है फ्रेश, तो यहाँ पे आपको एक मेंबर फैमिली का आपको यहाँ पे डिटेल देनी है, तो उसका रिलेशन बता देना है कैंडिडेट के साथ, साथ में मंथली इनकम कितनी है उसकी वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देनी है। तो मंथली इनकम मेंशन करनी जरूरी है, जीरो मेंशन करोगे तो आपको एरर शो करेगा आगे। तो यहाँ पे मैं अपनी मंथली इनकम फिल कर देता हूँ। इसके बाद हमें कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे जो कि रहेगा हमारा डॉक्यूमेंट का स्टेप। तो अब हमें यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट में क्या क्या अपलोड करना है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करना है वो करना है identity proof of applicant, proof of electricity connection, साथ में थर्ड ऑप्शन मिलता है यहाँ पे proof of old income certificate आपको यहाँ पे अपलोड करना है, जिसको आपको अटेस्ट करके आपको अपलोड करना है। साथ में फोर्थ ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे रेजिडेंस प्रूफ, फिफ्थ ऑप्शन मिलता है हमें यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। सिक्स और सेवन्थ हमारे ऑप्शनल डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हमें सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, इसके लिए हमें अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अपलोड ऑप्शन क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले हमें सिलेक्ट डॉक्यूमेंट में सिलेक्ट कर लेना है सेल्फ डिक्लेरेशन। जैसे हम सेल्फ डिक्लेरेशन के ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, नीचे देखो ऑप्शन मिल जाएगा आपको जनरेट सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारा जैसे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म हमारे सामने जनरेट हो जाएगा। इसको हमें प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद हमें इसे अटेस्टेड करना है। तो यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन आईडी नंबर होता है, यानी टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी नंबर होता है, तो डॉक्यूमेंट नंबर रहेगा। इसके बाद आपको इसको स्क्रॉल करने के बाद देखिए आपको इस सिग्नेचर करना है बेनिफिशियरी जिसके नाम से आप income certificate बना रहे हैं उसके सिग्नेचर यहाँ पे आपको कर देने हैं और इसको आपको स्कैन कर लेना है PDF File में या जेपीजी फाइल में, और इसको डॉक्यूमेंट में आपको रेडी रख लेना है। और अब हम यहाँ पे वापस आते हैं। वापस आने के बाद देखिए हम डैशबोर्ड पर चुके हैं।
आपको अपना जो आपका ओल्ड income certificate है उसको भी डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास वो पहले से अवेलेबल है तो आपकी अच्छी बात है, अदरवाइज आपको इसको डाउनलोड करने के लिए जाना कहाँ पे, इसको आपको प्रिंट पे जाना है, प्रिंट का सर्टिफिकेट के ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे आपको अपना ओल्ड सर्टिफिकेट का नंबर डाल लेना है। नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल लेनी है कैंडिडेट की। डालने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका ओल्ड सर्टिफिकेट यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। इसको आपको ओपन कर लेना है और इसका प्रिंट आउट निकाल के आपको इस पर साइन कर लेना है। इसको आपको सेल्फ अटेस्टेड कर लेना है। अगर आपका पास प्रिंटर नहीं है तो सेम तरीके से आप जैसे मैंने सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म बताया आपको उस पर साइन कैसे करना है, उसी तरीके से ही आप अपने ओल्ड सर्टिफिकेट को भी सेल्फ अटेस्टेड कर सकते हैं।
अब देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट रेडी होने के बाद आपको जाना कहाँ पे है, तो मैं यहाँ पे अपने होम पे जाता हूँ। होम पे जाने के बाद इस बार जाना है अप्लाई online के ऑप्शन में और पेंडिंग फॉर सबमिशन के ऑप्शन में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्लिक करना है पेंडिंग फॉर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डॉक्यूमेंट अपलोड के ऑप्शन पे डायरेक्ट आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं वन बाई वन। तो सबसे पहले मैं आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड कर लेता हूँ। यहाँ पे इस पर अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, या फिर आप अपने डॉक्यूमेंट डिजी लॉकर से भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे फैच का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके आप डिजी लॉकर से भी अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे डायरेक्ट अपलोड करके दिखाने वाला हूँ, तो अपलोड के ऑप्शन में जाता हूँ। अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप पे आ जाऊँगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है अपने डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट टाइप कौन कौन से हैं आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। Aadhaar card, ration card, driving licence, PAN card, passport यहाँ पे और काफ़ी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद देखिए यहाँ पे अगर आपने पहले income certificate बनाया है तो यहाँ पे एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप सिंपल तरीके से अपना यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप में अपना यू डी लिखना, डॉक्यूमेंट नंबर डालना है, आधार कार्ड नंबर और अपना फाइल अपलोड करके आप यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन करके आपको अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे जो पहले से अपलोड यहाँ पे डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड, उसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ डॉक्यूमेंट में। इसके बाद मुझे यहाँ पे क्लिक करना है no continue with existing document के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर लेना है। तो देखिए मेरा यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड हो चुका है। इसे व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आप देख भी सकते हैं कि आपका आधार कार्ड यहाँ पे अभी यहाँ पे क्या क्या प्रोसेस में है, वो येस है या नो है, वेरीफाई है, सब कुछ यहाँ पे आप इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद देखिए आप सेकंड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन। इसके लिए अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना इलेक्ट्रिसिटी डिटेल देनी है, जिसमें आपको सेलेक्ट करना है डॉक्यूमेंट, जो कि आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल आपको अपलोड करना है थ्री मंथ्स ओल्ड। इसके बाद डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है अदर, और अदर डिपार्टमेंट में आपको लिख लेना है जो भी आपका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का नेम है वो यहाँ पे फिल कर लेना है। डॉक्यूमेंट नंबर में आपको अपना बिल नंबर डालना है, आपको यहाँ पे अपना बिल नंबर डालना है, जो भी आपको यहाँ पे बिल नंबर है आपका वो यहाँ पे डाल देना है। बिल नंबर यहाँ पे फिल करने के बाद आपको अपने यहाँ पे uploading supporting document document upload करना है, जिसका मैक्सिमम साइज आपको हंड्रेड के बी रखना है और उसको पी डी एफ और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो जल्दी चूज ऑप्शन पे फाइल पे ऑप्शन क्लिक करके मैं अपने यहाँ पे बिल अपलोड कर लेता हूँ। बिल अपलोड करने के बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए मेरे यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल डॉक्यूमेंट भी अपलोड हो चुका है। इसको आप व्यू के ऑप्शन में क्लिक करके देख सकते हैं कि आपका बिल यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ है बिल का। इसके बाद देखिए नेक्स्ट डॉक्यूमेंट अपलोड करना है ओल्ड income certificate. इससे पहले मैं आपको रेजिडेंस प्रूफ अपलोड करके दिखाने वाला हूँ। इसके लिए अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद सेम तरीके से यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट टाइप, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल अपलोड कर सकते हैं, पासपोर्ट अपलोड कर सकते हैं, काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं अपना आधार कार्ड अपलोड कर रहा हूँ। सेम तरीके से जैसे मैंने बताया था आपको आइडेंटिटी प्रूफ में अपना अपलोड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सेम तरीके से अपना आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ रेजिडेंस प्रूफ में। देखिए इसके बाद मुझे अपलोड करना है अपना प्रूफ ऑफ income certificate, यानी ओल्ड income certificate proof upload करना है। उसके लिए मुझे अपलोड के ऑप्शन सामने क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे सिलेक्ट डॉक्यूमेंट करना है, जो कि मेरा ओल्ड income certificate रहेगा। इसके बाद आपको सेलेक्ट डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना है, जो कि डिपार्टमेंट आपका डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू ही रहेगा यहाँ पे।
डिपार्टमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर डालना है, जो कि आपका ओल्ड income certificate का जो नंबर है वो आपको यहाँ पे डाल देना है, सर्टिफिकेट नंबर। इसके बाद आपको फ़ाइल सेलेक्ट करनी है और फाइल जो सिलेक्ट करनी है वो आपको आपकी सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। जैसे उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है कैसे आप सेल्फ अटेस्टेड कर सकते हैं अपनी पीडीएफ फाइल को। और पीडीएफ फाइल जो आपका मैक्सिमम साइज़ होना चाहिए वो हंड्रेड के बी होना चाहिए। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे फाइल को अपलोड कर लेता हूँ। चूज ऑप्शन फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे मैं अपनी ओल्ड income certificate की फाइल को यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मेरी ओल्ड income certificate का प्रूफ भी यहाँ पे अपलोड हो चुका है। अब मुझे अपना यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड करना है। तो इसके लिए मुझे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म के सामने अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप पे आ जाऊंगा। यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट करना है सिलेक्ट डॉक्यूमेंट, जो कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म सेलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट डिपार्टमेंट में अदर रखना है। अदर डिपार्टमेंट नेम में आपको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू फिल कर लेना है। इसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर फिल करना है। अब देखिए डॉक्यूमेंट नंबर क्या है इसके लिए, जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा उस पर आपका एक एप्लीकेशन आईडी होगी। जो आपकी एप्लीकेशन आईडी है वही आपका डॉक्यूमेंट नंबर है। तो इसमें देखिए आपका टेम्परेरी एप्लीकेशन आईडी होती है, ये नंबर ही आपको अपने डॉक्यूमेंट नंबर में फिल करना है। तो मैं अपना ये नंबर अपने डॉक्यूमेंट नंबर में फिल कर लेता हूँ। फिल करने के बाद मैं अपने यहाँ पे फाइल चूज़ करता हूँ, जो कि मेरी सेल्फ अटेस्टेड है, यानी इस पर साइन हुआ हुआ है। उसको मैं कैसे साइन किया है उसके लिए मैंने पहले आपको बता दिया कि कैसे आपको साइन करना है। साइन करने के बाद देखिए जो मेरी फाइल है मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद यहाँ पे इसको अपलोड कर लेता हूँ। सेम आपको साइज रखना है हंड्रेड के बी और फॉर्मेट आपका P D F J P G में होना चाहिए। टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करनी है। एक्सेप्ट करने के बाद अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो ये देखिए मेरा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भी अपलोड हो चुका है। इसको आप व्यू भी कर सकते हैं। देखिए साइन है मेरे यहाँ पहले से ही। अब देखिए आपको करना क्या है, आपको स्क्रॉल करना है और कंटिन्यू नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है। अगर आपका पहला फोटोग्राफ अपलोड है तो इसको आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले से मेरा फोटोग्राफ अपलोड है तो इसमें कंटिन्यू फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद देखिए आपको वेरीफाई कर लेनी है अपनी पूरी एप्लीकेशन को। अगर कोई आपको मिस्टेक है तो एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पे अभी एडिट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप फाइनल सबमिट कर देंगे तो आप एप्लीकेशन को एडिट नहीं कर सकते हैं। तो इसके बाद वेरीफाई करने के बाद आपको फाइनल सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पॉपअप आएगा आपके सामने, तो ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आपका एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको एंटर ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको ओटीपी फिल कर लेना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा, तो ये आपका कुछ टाइम के लिए रहता है। इसके बाद आपको रिसेंड भी कर सकते हैं। तो जल्दी से मैं अपने यहाँ पे ओटीपी फिल कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस हो जाएगी। इसके बाद देखिए आपके सामने एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाएगी। इसको आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है। इसमें आपका एप्लीकेशन नंबर होगा, आपके registration आईडी नंबर होगा, आपका यहाँ पे नेम होगा एप्लीकेंट का, एप्लीकेंट यहाँ पे जो किस लिए अप्लाई किया है वो शो करेगा, साथ में सब कुछ आपके यहाँ पे शो करेगा। अब आपको क्या करना है, इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। और प्रिंट आउट निकालने के बाद देखिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में एक ऐप मैसेज दिया होगा, आपको क्या करना होगा, अपने विद इन सेवन डेज़ के अंदर आपको अपने नियर आपको जो आपका कॉन्टैक्ट एड्रेस दिया है इस पर आपको विजिट करना है, यानी जो आपका एस डी एम ऑफिस होगा उस पर आपको विजिट करना है और अपने डॉक्यूमेंट जो भी आपने अपलोड किए हैं उसके आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और एक स्कैन कॉपी आपको अपने पास रखनी है। और 10 बजे से लेके आपको 1 बजे के बीच में आपका टाइमिंग दिया हुआ है और एक लंच टाइम के बाद टाइमिंग दिया है। इस टाइम में जाके आपको अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करानी है, अपनी स्कैन कॉपी भी साथ में ले जानी है और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी आपको अपने साथ रखने हैं जो आपने अपलोड किए हैं। तो ये जाके आपको वेरीफाई करा देना है। वेरीफाई कराने के बाद विद इन सेवन डेज के अंदर आपका जो income certificate है वो आपका इशू कर दिया जाएगा और आप उसको सेम वेबसाइट पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। प्रिंट आउट के साथ क्या क्या ले जाना है आपको, इसका प्रिंट आउट ले जाना है इस एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट स्लिप का, साथ में जो अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करें उनके जो आपके ओरिजिनल कॉपी आपके साथ होनी चाहिए और इनकी स्कैन कॉपी, और जो आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो उसका भी आपको कॉपी ले जानी है, उसको भी आपको प्रिंट आउट लेके उसको आपको ले जाना है साथ में। ले जाने के बाद आपको वेरीफाई करा लेना है और वेरीफाई कराने के बाद आपको विद इन सेवन डेज के अंदर आपका जो income certificate आपका बन के रेडी हो जाएगा और उसको आप e-District की वेबसाइट से ही डाउनलोड कर सकते हैं। उसको कैसे डाउनलोड करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से अपने income certificate के लिए online अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलें।